नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, BALAJI STUDY ADDA में आपका स्वागत है। लेखपाल दो हज़ार तेईस रिजल्ट धांधली वाला कल मैंने जो आपको मुद्दा बताया था, ये रितु सिंह रिजल्ट जिसमें आपने देखा था कि ये नकल करते हुए पकड़ी भी गई थी, उसके बावजूद इनका जो रिजल्ट है वो जारी जो है वो किया गया था। तो उसी के ही संदर्भ में आयोग जो है उनकी तरफ से जवाब दाखिल किया गया है। पर उससे पहले मैं आज की आपको थोड़ा सा अपडेट दिखा देता हूँ। लेखपाल भर्ती परीक्षा के परिणाम पर उठे सवाल, जिसमें ये लिखा है कि अभिलेख परीक्षण के लिए उस महिला अभ्यर्थी को भी योग्य बताया गया जिसे पुलिस ने परीक्षा में नकल करते हुए पकड़ा था। इंटरनेट मीडिया पर यह मामला प्रचारित होने के बाद सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव ने भी इसको लेकर के ट्वीट किया और साथ ही साथ जो सबूत थे उसके साथ अभ्यर्थी को पकड़ा गया। और ऊपर भी एक और न्यूज देख पाएंगे। अच्छा, इसमें बाकी चीजें भी बताई गई कि उनके खिलाफ चार्जशीट वगैरह जो है वो दाखिल की गई थी। बाकी एक और आप न्यूज देख पाएंगे जिसमें इनका ट्वीट भी दिखाया गया है, युवा मंच की मांग संशोधित हो लेखपाल भर्ती का परिणाम, जिसमें आप देख पाएंगे कि जो उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके अखिलेश जी हैं, उनके द्वारा ये ट्वीट करके लेखपाल भर्ती परीक्षा में नकल को लेकर के बताया गया, धांधली को लेकर के सोशल मीडिया में भी छाया रहा और धांधली के आरोपी आरोप जो थे उनकी पुष्टि भी हुई है, जिसको लेकर के यहाँ साइड में जो है वो बताया गया है। बाकी ये भी लिखा है कि जमीनी हकीकत को अड़सठ हजार पाँच सौ सिक्सटी नाइन थाउजेंड शिक्षक भर्ती, एल टी भर्ती, यू पी एस आई भर्ती, इसमें भी रिकॉर्ड धांधली में पारदर्शिता के दावों की सच्चाई को ऑलरेडी देखा जा चुका है, परंतु कुछ पॉजिटिव रिजल्ट देखने को नहीं मिल रहा। अब बात करते हैं उस जवाब को लेकर के। दिनांक तीन पांच दो हजार तेईस कल की आप तारीख देख पाएंगे, जिसमें लिखा है आयोग द्वारा विज्ञापन संख्या ये इसके अंतर्गत राजस्व लेखपाल के पदों पर चयन के लिए दिनांक इकतीस सात दो हजार तेईस को आयोजित लिखित परीक्षा के आधार पर चयन प्रक्रिया के अगले चरण अभिलेख परीक्षण हेतु शॉर्टलिस्ट किए गए अभ्यर्थियों का परिणाम दो मई को घोषित किया गया। इस परिणाम के संदर्भ में कतिपय सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर एक अभ्यर्थी रितु सिंह, जिसका अनुक्रमांक यहाँ लिखा हुआ है, इसके संबंध में इस आशय की भ्रामक सूचना यहाँ लिखा हुआ। देखिए वर्ड क्या यूज किया है इन्होंने, भ्रामक सूचना है, जबकि सूचना तो सत्य है और पर देख भी पा रहे उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग, और प्रसारित की जा रही है कि नकल में पकड़े जाने के बावजूद आयोग द्वारा उक्त उक्त जो अभ्यर्थी है उसका चयन कर लिया गया है। उपर्युक्त के संबंध में यह भी स्पष्ट किया जाता है कि लिखित परीक्षा का उक्त परिणाम अंतिम चयन परिणाम नहीं है।
ये चयन प्रक्रिया के अगले चरण यानी अभिलेख परीक्षण हेतु अभ्यर्थियों की शॉर्टलिस्टिंग मात्र है। इसमें कुल आठ हजार पचासी पदों के सापेक्ष सत्ताईस हजार चार सौ पचपन अभ्यर्थियों को शॉर्टलिस्ट किया गया है। उल्लेखनीय यह है कि प्रदेश के विभिन्न परीक्षा केंद्रों पर जो भी अभ्यर्थी अनुचित साधनों का प्रयोग करते हुए पकड़े जाते हैं, उनके संबंध में परीक्षा केंद्रों से निर्धारित प्रपत्र पर अभ्यर्थियों का विवरण प्रेषित किया जाता है और आयोग द्वारा ऐसे अभ्यर्थियों को अनुचित साधन प्रयोग, जिसको हम अनफेयर मीन्स यानी यू एफ एम कहते हैं, उस श्रेणी में वर्गीकृत करते हुए उनको लिखित परीक्षा के परिणाम में सम्मिलित नहीं किया जाता है। जहां तक उक्त अभ्यर्थी रितु सिंह का प्रश्न है, तो उनके संदर्भ में सूची ये है कि संबंधित परीक्षा केंद्र Chetna girls inter college Kareli Prayagraj स्तर से आयोग को प्रेषित किए जाने वाले जो निर्धारित प्रपत्र है उस पर अनुचित साधनों के प्रयोग संबंधी विवरण पत्र में इस जो प्रकरण है उसका कोई उल्लेख नहीं किया गया, यानी जो भेजे जाते हैं ना उसमें, और इसलिए लिखा है अतः संबंधित परीक्षा केंद्र से सीलबंद अवस्था में प्रेषित जो ट्रंक है उसमें संरक्षित अन्य अभ्यर्थियों की ओ एम आर के साथ साथ जो ये रितु सिंह है इनकी भी ओ एम आर का मूल्यांकन जो है वो किया गया। यानी इन्होंने ये सफाई दी है कि हमें आयोग को भेजे जाने वाला जो पत्र है उसमें ये जो अनफेयर मीन्स वाला ये देखते हैं ना, उसके प्रयोग संबंधी कोई विवरण पत्र में कोई उल्लेख ही नहीं किया गया है, जबकि पूरा आपने देखा था पकड़ी गई थी सारी चीजें। इसी कारण इन्होंने कहा है कि बाकी जो अभ्यर्थी हैं उनके साथ ही हमारा भी रितु सिंह जो है उनका भी नाम जो है यहाँ पर आ गया है। बाकी इसमें लिखा है कि प्रदेश के विभिन्न परीक्षा केंद्रों पर अनुचित साधनों का प्रयोग करते हुए पकड़े गए अन्य सभी अभ्यर्थी जिनके संदर्भ में परीक्षा केंद्रों से निर्धारित प्रपत्र पर इस आशय की सूचना प्राप्त हुई थी, उन्हें आयोग द्वारा अनुचित साधन प्रयोग श्रेणी में वर्गीकृत करते हुए उनको लिखित परीक्षा के परिणाम में सम्मिलित नहीं किया गया है, यानी जिनमें अनफेयर मीन्स जो है आपको दिया गया है, यानी कि आयोग को भेजा गया था उनमें अनफेयर मीन्स जो है उन्होंने सम्मिलित किया है। बाकी ये भी उल्लेखनीय कि उक्त प्रकरण में जनपद स्तर पर दायर की गई जो प्रथम सूचना रिपोर्ट है, एफ I R जिसको कहते हैं, उसके क्रम में पुलिस विभाग द्वारा की जा रही विवेचना के आधार पर न्यायालय में चार्जशीट अथवा अंतिम रिपोर्ट दायर किए जाने के संदर्भ में आयोग स्तर पर कोई सूचना अभी तक प्राप्त नहीं हुई है और उक्त अभ्यर्थी को अहिर अथवा अनहिर घोषित किए जाने के संदर्भ में निर्णय आयोग द्वारा इस संबंध में पुलिस द्वारा की गई जा रही जो विवेचना है उसके परिणाम के आधार पर यथा समय लिया जाएगा। और यदि आयोग द्वारा अंतिम परिणाम घोषित किए जाने से पहले पुलिस विभाग की विवेचना ही नहीं पूर्ण होती है, उस स्थिति में अंतिम परिणाम में चयनित होने की दशा में उक्त अभ्यर्थी का परिणाम विद हेल्ड जो है वो रखा जाएगा। ये इनके द्वारा सफाई जो है वो दी गई है। तो आप देख रहे हैं कितने बड़े स्तर पर धांधली होती है, यानी कि आप जब खुद रंगे हाथों पकड़ लेते हैं और उसके बावजूद जो है इस तरीके की चीजें देखने को मिल रही है कि वो हमारी पास किसी प्रकार की सूचना ही नहीं है। अब साफ साफ आप देख रहे हैं पर्ची सारे यहाँ पर रिजल्ट देखने को, सारे जो आपके आंसर है वो देखने को मिल रहे हैं। और एक बात सोचने वाली ये भी है कि ये तो केवल पकड़ी गई है अकेले एक सिंगल कैंडिडेट, जिनके पास ये सारे जो है आपके आंसर देखने को मिल रहे हैं। और अगर इनके पास ये सारे आंसर, तो जाहिर सी बात है पेपर काफी पहले लीक हो गया होगा, और पेपर लीक वाले कितने ही ऐसे अभ्यर्थी होंगे जो पकड़े नहीं गए होंगे। तो यहाँ पर पारदर्शिता जो है शून्य पारदर्शिता देखने को मिली है, नकल झोंक के हुई है। बाकी आयोग कुछ भी अपनी तरफ से कहे। यही था हमारे इस ओवरऑल अपडेट में। वीडियो सभी के साथ शेयर जरूर कर दीजिएगा, एटलीस्ट सब तक बात पहुंचनी चाहिए। और वीडियो पसंद आए लाइक शेयर जरूर जो है वो कीजिएगा। मिलते हैं अगले अपडेट में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।